नमस्ते, मदर और आउन्वेकेसिन चनल पे आपका स्वागत है सभी रोओं को जड़ सिव खत्म कर देती है या चीज जो लोग जानते तो हैं लेकिन खाना पसंद नहीं करती करण क्या है कि लोग इसके गुणों के बारे में नहीं जानते तो आएए जानते हैं इसके ओशदीगुण दच्छिळ भारत में साल भर में फली देने वाले पेड़ है इसे सामबर में डाला जाता है उत्तर भारत में ये साल में एक बार ही फली देता है सरदिया जाने के बाद इनके फूलों की भी सबजिया बनाई जाती है इसकी नरम फलियों की भी सबजे बनाई जाती है सहजन इतनी फायदेमन सबजी है कि दुनिया भर में इसकी धूम मज़ी हुई है वीदेशों में ये सूपर फूड की तरह माना जाता है सहजन की पत्यों से सहजन के तरह तरह के पूड़क्त हेल्थ वेव साइट पे महेंगे दामों पर बिखते हैं आपका ये जानना जरूरी है कि सहजन में ऐसा क्या है कि पूरी दुनिया इसकी दिमानी हो रही है सहजन की पत्यों से कैफसूल बनते हैं, पाउडर बनते हैं, वीदेशों में लोग बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं आयरवेद में 300 रोगों का उपचार बताए गया है इसकी फली, हरी पत्यों और सुखी पत्यों में कार्बोहाइडर, रोटीन, कैलसियम, पोटेशियम, आयरन, मैगनिजियम, विटामिन A, C और वी कॉंपलेक्स परचुर मात्रा में पाये जाता है इसमें जो विटामिन C होता है, वो संत्रे से 7 गुना होता है बिटामिन A होता है, वो गाजर के 4 गुना होता है, इसमें जो कैलसियम होता है, तूल से 4 गुना होता है सहजन में पोटेशियम होता है, वो केले के 3 गुना होता है, सहजन में प्रोटीन, दही के 3 गुना होता है, इसके फूल उदर रोग, वो कफ रोग में सैजन की फलियों का वात्रोग में पत्ती नेत्रोग में मोज सायटी का आदि में उप्योगी है इसकी पत्तियों का काड़ा बना कर पीने से गठिया सायटी का वाई विकार में शिक्र लाब मिलता है इसके सबजी बनाकर खाने से पुराना गटिया, जोडो का दर्द, वातरों में लाब होता है इसके पत्तों का रस बच्चों के पेट को स्वस्थ रखता है इसका रस सुबह-शाम पीने से उत्रक्षाब यानिकी हाई बलड पेसर में लाबदायक होता है सहजन की पत्यों के रस के 7 से मोटापा धीरे-धीरे कम हो जाता है सहजन में हाई मात्रा में folic acid होता है वे एक प्रकार का mono-saturated fat है सहजन में vitamin C प्रचुर मात्रा में होता है vitamin C बहुत सारे रोगों से लड़ता है हमारे शरीर के अंदर खास तोर से सर्दी जुखाम से इसमें कैल्सियम की मात्रा अधिक होती है जिससे हमारी हट्टिया मजूद बनी रहती है इसके अलावा इसमें आइरन, मैगनेजियम और सिलिनियम होता है आखों की रोशनी अच्छी रहती है सहजन को सूप के रूप में पीने से शरीर का रख साप होता है अगर आप कोई जानकर अच्छी लगी हो तो आप हमारे चनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद